क्या आप भी WhatsApp Status पर वॉइस ऑडियो लगाना चाहते हैं? क्या आप भी WhatsApp Status में बोलकर वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके लगाना चाहते हैं? तो ये video आपके लिए है। व्हाट्सएप में एक न्यू अपडेट आया है, जिस तरह से हम WhatsApp पर वॉइस मैसेज सेंड करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर वॉइस मैसेज अगर हमें सेंड करना है तो इस तरह से हम वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करते हैं और यहाँ से सेंड कर देते हैं। ये वॉइस मैसेज यहाँ पर सेंड हो गया, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। तो सेम इसी तरह से दोस्तों आप वॉइस मैसेज को रिकॉर्ड करके WhatsApp Status में भी लगा सकते हैं। अगर आपको लिखना नहीं आता है तो WhatsApp Status में आप बोलकर अपना स्टेटस लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये कैसे लगाएंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको व्हाट्सएप ऐप को अपडेट करना है प्ले स्टोर में जाके। इसके बाद आपको स्टेटस वाले सेक्शन में आ जाना है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद नीचे में आपको यहाँ पर एक पेंसिल का बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक माइक का आइकॉन दिखाई देगा। यहाँ पर बैकग्राउंड कलर है, आप इसे चेंज कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है। जो भी कलर आप रखना चाहते हैं इस तरह से सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करना है स्टेटस में लगाने के लिए, तो आपको माइक के आइकॉन पर दबा कर रखना है। यहाँ पर आप पूरे 30 सेकंड का वॉइस स्टेटस लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। आप यहाँ पर माइक के आइकॉन पर दबाइए इस तरह से, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो रिकॉर्डिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पर पूरे 30 सेकंड का ऑडियो यहाँ पर आप लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इसे कैंसिल करना है, आपने कुछ गलती कर दी तो इस तरह से स्लाइड करना है तो ये डिलीट हो जाएगा। दोबारा से रिकॉर्ड करना है तो आपको फिर से माइक के आइकॉन पर दबाना है और आपको बोलना है। जो भी आप मैसेज रिकॉर्ड करना चाहते हैं आपको यहाँ पर बोलते हुए जाना है, आपका वॉइस मैसेज रिकॉर्ड होता जाएगा, ठीक है। अब आपने जो बोलना था वो बोल लिया, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर आपको एंड करना है तो आपको हाथ यहाँ से हटा देना है माइक के आइकॉन से, ठीक है। तो जो आपका वॉइस मैसेज है वो यहाँ पर स्टेटस में आ जाएगा। अब आप इसे प्ले करके सुन सकते हैं,
और आपको बोलना है जो भी आप मैसेज रिकॉर्ड करना चाहते हैं आपको यहाँ पर
ठीक है। यहाँ पर आप सुन लीजिए, अगर आपने सब कुछ सही कहा है तो आप यहाँ पर सेंड बटन पर क्लिक करके स्टेटस लगा सकते हैं वॉइस मैसेज का, ठीक है। और अगर आपने कुछ गलती कर दी है तो आप डिलीट बटन पर क्लिक करके वॉइस मैसेज को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अगर आप प्राइवेसी लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप प्राइवेसी भी लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर मैसेज को लगाना है स्टेटस में तो आपको यहाँ पर सेंड बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे स्टेटस में कुछ इस तरह से आइकॉन आपके दोस्तों को दिखाई देगा और उनको ये पता चलेगा कि आपने WhatsApp Status में कोई वॉइस मैसेज लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखाता हूं, तो आप देखेंगे यहाँ पर कोई भी आपका दोस्त इसे ओपन करेगा,
बोलना है जो भी आप मैसेज रिकॉर्ड करना चाहते हैं आपको यहाँ पर बोलते हुए।
आपके दोस्त को इस तरह से वॉइस मैसेज सुनाई देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बोलकर स्टेटस में वॉइस मैसेज लगा सकते हैं।